Hello student, welcome to my YouTube channel learn and teach. Student, आज की वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे Production एंड productivity के बारे में कि आखिर में Production एंड productivity किसे कहते हैं, ठीक है। ये जो टॉपिक है diploma mechanical engineering six semester और subject industrial engineering and management का है, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर बार यहाँ पे इसके क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि Production किसे कहते हैं, productivity किसे कहते हैं और दोनों का डिफरेंट भी पूछे जाते हैं, ठीक है। इस वाली वीडियो में Production और productivity किसे कहते हैं ये डिस्कशन करूंगा एक एक करके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, स्टार्टिंग से समझते हैं। अगर आप चैनल में नए आए हुए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए अपने दोस्तों के साथ जरूर वीडियो को शेयर कीजिएगा, ठीक है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए स्टूडेंट, सबसे पहले समझ लेते हैं कि आखिर में Production किसे कहते हैं, ठीक है। Production का अगर हिंदी अर्थ देखा जाए तो उसका हिंदी अर्थ जो होता है उत्पादन होता है, ठीक है। मतलब किसी चीज़ को निर्माण करने की प्रक्रिया को एक तरह का उत्पादन कहते हैं, एक तरह का Production कहते हैं, ठीक है। देख सकते हैं इसके नीचे में डिफिनेशन लिखी हुई क्या है, Production एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के द्वारा रॉ मटेरियल को उपयोगी उत्पाद में कन्वर्ट किया जाता है, ठीक है। अर्थात उत्पादन एक निर्माण प्रक्रिया है जिसमें कच्चे माल को तैयार माल या उत्पादों में बदला जाता है। दूसरे शब्दों में इसका अर्थ मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस का अंतिम रिजल्ट है। मतलब कहने का मतलब है कि Production एक तरह का प्रक्रिया होती है, एक तरह का प्रोसेस होती है, ठीक है। ये प्रोसेस, इस प्रक्रिया में क्या होती है कि मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के सहयोग से जो कच्चा माल होता है, जो रॉ मटेरियल होता है, उसको एक तरह का उपयोगी प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर दिया जाता है, ठीक है। मतलब एक तरह का इनपुट होती है हमारा एक तरह का रॉ मटेरियल और इसको कन्वर्जन कर दिया जाता है हमारा एक तरह का प्रोडक्ट में, ठीक है। तो उसको एक तरह का हम लोग Production बोलते हैं, ठीक है। मतलब कोई कच्चा माल को मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के सहयोग से उसको एक तरह का उपयोगी प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर देना, उसको एक तरह का Production कहते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर लास्ट वाले पॉइंट में दूसरे शब्द में लिखी हुई कि कि मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस का अंतिम रिजल्ट एक तरह का Production होता है, ठीक है। मतलब जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के सहयोग से जो कोई भी अगर कच्चा माल है उसको अंतिम माल में कन्वर्ट कर देते हैं, एक आखिरी माल तैयार करते हैं जिसको एक तरह का प्रोडक्ट बोलते हैं, तो उसको एक तरह का हम लोग Production कहते हैं, ठीक है। तो चलिए हम एग्जाम्पल के सहयोग से समझ लेते हैं कि आखिर में Production किसे कहते हैं, मतलब उत्पादन किसे कहते हैं, आखिर में किस तरह से रॉ मटेरियल जो कच्चा माल को यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के सहयोग से हम लोग कोई उत्पादन में मतलब उसे एक तरह का यूजफुल प्रोडक्ट में बनाते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए एक कंपनी है जो किसी चीज़ का निर्माण करती है, ठीक है। ये एक तरह का ये कंपनी को क्या है, एक तरह का कच्चा माल है कंपनी में, ठीक है। ये कच्चा माल एक तरह का प्लास्टिक है, ठीक है। और ये एक तरह का क्या है, मशीन है, ठीक है। अब क्या काम करेंगे, लेबर के सहयोग से ये कच्चा माल को मशीन के अंदर डालते हैं, ठीक है। ये प्रक्रिया को एक तरह का मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस बोलते हैं, ठीक है। अब क्या होती है कि थोड़ी देर के बाद यहाँ से एक प्रोडक्ट बन के निकल जाती है, उपयोगी प्रोडक्ट, ठीक है। देख सकते हैं इसको क्या बोलेंगे, एक तरह का चेयर बोलेंगे, एक तरह का प्लास्टिक का चेयर बोलेंगे, ठीक है। तो इसको यहाँ पर क्या बोलेंगे, एक तरह का Production बोलेंगे। ये जहाँ देख सकते हैं किस तरह से कि एक कच्चा माल को यहाँ पर क्या चीज़ में कन्वर्ट कर दिया गया, एक चेयर में यहाँ पे कन्वर्ट कर दिया गया, मतलब उपयोगी वस्तु में कन्वर्ट कर दिया गया। मतलब मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के सहयोग से एक यहाँ प्रोडक्ट का निर्माण कर देना, उसको एक तरह का Production कहते हैं सटीक भाषा में, ठीक है। मतलब कोई भी कच्चा माल को यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग के सहयोग से यहाँ पे कोई भी यहाँ पे उपयोगी प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर देते हैं, उसको एक तरह का Production कहा जाता है, ठीक है। सटीक भाषा में कहा जाए कि आखिर में Production किसे कहते हैं, तो किसी चीज़ को निर्माण की प्रक्रिया को एक तरह का Production कहते हैं, ठीक है। तो मुझे आशा है कि आपको Production के बारे में बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका होगा कि आखिर में Production किसे कहते हैं, ठीक है।
आखिर में प्रोडक्टिविटी किसे कहते हैं, ठीक है। प्रोडक्टिविटी का अगर हिंदी अर्थ देखा जाए तो उसका होता है उत्पादकता होता है, ठीक है। चलिए हम इसका डेफिनेशन समझ लेते हैं कि आखिर में प्रोडक्टिविटी होता क्या है। देख सकते हैं नंबर वन पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि productivity is the efficiency of the production system which is express by the ratio between output and input. मतलब कहने का मतलब है कि प्रोडक्टिविटी को एक तरह का हम लोग Production सिस्टम का एक तरह का एफिशिएंसी कहते हैं, मतलब कार्य क्षमता एक तरह का हम लोग कहते हैं। एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है कि आप में कितनी कार्य करने की क्षमता है, एफिशिएंसी कितनी है, कितनी आप में काबिलियत है, कितनी जल्दी किसी चीज़ को करने की, ठीक है। तो इसी तरह यहाँ से प्रोडक्टिविटी को हम लोग एक तरह का यहाँ पे या क्या बोलते हैं, एक तरह का एफिशिएंसी उसे बोल सकते हैं, मतलब आप में कितनी कार्य करने की क्षमता है, वह भी किसका, Production सिस्टम में, ठीक है। Production सिस्टम किसको बोलते हैं, ठीक है। कोई भी अगर कच्चा माल मटेरियल को उस मशीन के सहयोग से मैन्युफैक्चरिंग करने के बाद उसे एक तरह का यहाँ पे क्या है प्रोडक्ट में निर्माण कर देना, उसको एक तरह का Production सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। मतलब कच्चा माल को, मटेरियल को, जो रॉ मटेरियल है उसे मशीन के सहयोग से मैन्युफैक्चरिंग करने के बाद उसे एक तरह का प्रोडक्ट में निर्माण करने की प्रक्रिया को एक तरह का हम लोग Production सिस्टम कहते हैं। तो जो यहाँ पे कितनी आप जल्दी जल्दी Production निकाल सकते हैं, कितनी आप में प्रोडक्टिविटी है। जैसे कि मान लीजिए कि आपके सामने दो स्टूडेंट है, पहला स्टूडेंट राम है और दूसरा स्टूडेंट श्याम है, ठीक है। पहला स्टूडेंट जो राम है वो एक घंटा में चार चैप्टर लिखता है और श्याम यहाँ पे एक घंटा में छः चैप्टर लिखता है, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं कि श्याम की प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है राम के अपेक्षा, क्योंकि यहाँ पे जो राम है एक घंटा में सिर्फ चार चैप्टर ही लिख पा रहा है और यहाँ पे श्याम है एक घंटा में यहाँ पे छः चैप्टर लिख दे रहा है, मतलब दो चैप्टर यहाँ पे ज़्यादा एक कर दे रहा है यहाँ पे श्याम, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी प्रोडक्टिविटी मतलब इसकी इफिशियंसी ज़्यादा है, ठीक है। चलिए हम दूसरी एग्जाम्पल के सहयोग से समझते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे दो कंपनी है, ठीक है। पहली जो कंपनी है यहाँ पे क्या काम करती है कि यहाँ पे सौ व्यक्तियों के साथ, सौ व्यक्तियों के साथ यहाँ पे पचास को चेयर बनाती है। सौ व्यक्ति यहाँ पे कंपनी में काम करती है और पचास को चेयर का निर्माण करती है मशीन के सहयोग से मैन्युफैक्चरिंग करने के बाद, ठीक है। दूसरी जो कंपनी है यहाँ पे दो सौ व्यक्तियों के साथ यहाँ पे अस्सी को यहाँ पे चेयर बनाती है, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे जो पहली कंपनी है, जो पहली कंपनी की जो प्रोडक्टिविटी है क्या मोर है यहाँ पे दूसरी कंपनी की अपेक्षा। जहाँ पे पहली वाली जो कंपनी थी सौ व्यक्तियों के साथ पचास को चेयर बना दे रही है, वहाँ पे दूसरी वाली जो कंपनी थी वहाँ पे दो सौ व्यक्तियों के साथ वहाँ पे अस्सी को चेयर ही सिर्फ बना पा रही है, जहाँ पे उसको कम से कम सौ चेयर बनाने चाहिए। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि यहाँ पे जो फर्स्ट कंपनी है उसकी productivity is more greater than यहाँ पे फर्स्ट कंपनी की अपेक्षा, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे बोला गया है कि productivity is the efficiency of the production system, ठीक है।
नीचे में लिखी हुई क्या है कि which is express by the ratio between output and input. मतलब कहने का मतलब है कि नीचे में जो लिखी हुई है कि हम लोग एक्सप्रेस कर सकते हैं हम लोग productivity को यहाँ पे आउटपुट बाय इनपुट के सहयोग से, ठीक है। मतलब रेशियो होती है, मतलब एक तरह का यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि productivity का जो यहाँ पे एक तरह का रेशियो होता है आउटपुट बाय इनपुट होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे दोनों का रेशियो को फॉर्म में आप यहाँ पे productivity को भी यहाँ पे डिफाइन भी कर सकते हैं कि यहाँ पे the ratio between output and input then also known is productivity, ठीक है। देख सकते हैं नीचे में वही चीज़ लिखी हुई है क्या है कि productivity equal to output by input, ठीक है। आउटपुट किसको बोलेंगे, quantity of goods and services produce, मतलब कितनी ज़्यादा मात्रा में हम कोई भी सामान को यहाँ पे क्या प्रोड्यूस किए हैं और यहाँ पे कितनी जो भी सर्विसेज के सहयोग से, ठीक है। अब बाकी नीचे में जो लिखी हुई इनपुट मतलब अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज यूज, कितनी हम अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज यूज किए हैं, कोई लेबर है, कोई मशीन है, जो यहाँ पे रॉ मटेरियल है, तो ये सभी को यूज करने बाद कितनी क्वांटिटी हम निकाल पाते हैं और कितनी कम समय में निकाल पाते हैं, इसी को हम लोग एक तरह का productivity कहते हैं, ठीक है। सेकेंड पॉइंट में बात बोलता है क्या कि productivity is the measure of how much input is required to produce a given output. मतलब कहने का मतलब है क्या कि productivity हमें मेजर करके ये भी बताता है कि हमें कितनी Production निकालने के लिए कितनी आउटपुट की आवश्यकता पड़ रही है, ठीक है, ये भी हमें मेजर करके बताती है, ठीक है। तीसरी पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि productivity of a system is the analogous to the efficiency of machine. मतलब कहने का मतलब है कि productivity का जो यहाँ पे जो सिस्टम होता है वो भी एक तरह का एनालाइज करता है मशीन की एफिशिएंसी को, ठीक है, कि आखिर में कितनी देर में कितनी यहाँ पे Production को निकाल सकता है, कितनी इसमें क्षमता है, कार्य क्षमता है मशीन की कार्य करने की, ठीक है। फोर्थ पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि productivity can also be defined as human effort to produce more with lesser input of resources. मतलब कहने का मतलब है कि productivity को आप ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं कि जो ह्यूमन का जो एफर्ट है, मतलब एक तरह मानव जो प्रयास है, अगर वो अच्छा हो, अगर वो पूरी तरीक़ा से प्रयास हो, तो उसमें क्या होती है कि Production ज़्यादा निकल सकती है, इनपुट रिसोर्सेज कम यहाँ पे लॉस हो सकती है, कम देने के बाद भी, ठीक है, कम समय लगेगी और ज़्यादा यहाँ पे एफर्ट लगेगी, तो वहाँ पर क्या होगी कि ज़्यादा Production निकल सकती है, ठीक है। ऐसे भी हम लोग इसे एक तरह का productivity को डिफाइन किया जा सकता है, ठीक है। तो मुझे आशा है कि आपको productivity के बारे में बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका होगा कि आखिर में productivity किसे कहते हैं, आखिर में किस तरह से यहाँ पे Production सिस्टम में productivity यहाँ पे काम करता है, ठीक है। वीडियो देखने के लिए thank you. Channel में नए आए हुए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइए और हो सके अपने दोस्तों के साथ जरूर वीडियो को शेयर कीजिए।